नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Today Tainment में। दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लो और बेल के आइकॉन को प्रेस कर लो ताकि आगे हम जो भी वीडियो डाले उसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में मिल जाए और सबसे पहले आप हमारे वीडियो देख पा। हिंदी टीवी शो का मोस्ट पॉपुलर सीरियल झनक के एपिसोड में फुल ऑफ ड्रामा रहने वाला है। तो आइए आपको शो की कहानी बताते हैं। हिंदी टीवी सीरियल झनक में ड्रामा कभी खत्म नहीं होता। आज बीते एपिसोड में देखने के लिए मिला था कि सृष्टि को डर लग रहा है कि कहीं उसकी सच्चाई सबके सामने ना आ जाए। तो आइए जानते हैं कि एपिसोड में क्या क्या होने वाला है। सीरियल में सृष्टि का डर सच साबित होने वाला है। सृष्टि की सालगिरह वाले दिन ही उसकी सच्चाई हर किसी के साथ। सृष्टि की पार्टी में जब हर कोई मौजूद होगा, तब सृष्टि के अतीत से पर्दा हटेगा और अर्शी समेत हर किसी को एक तगड़ा झटका लगेगा। आज सृष्टि और विनायक की सालगिरह की पार्टी चल रही होगी। उस पार्टी में बृजभूषण और नूतन जनक भी पहुंचेगी। वो सृष्टि को बधाई देते हैं। इसके बाद बृजभूषण कहते हैं कि वो सबको नूतन और अर्शी के बारे में कुछ बताना चाहते हैं। फिर विनायक यानी सृष्टि के पति की पार्टी में एंट्री होगी। वो सबके सामने इस बात का खुलासा करेंगे कि सृष्टि की एक नहीं बल्कि दो बेटियां हैं। विनायक बताएंगे कि सृष्टि की एक बेटी अर्शी और दूसरी बेटी नूतन है। नूतन के पिता बृजभूषण है। आगे देखने के लिए मिलेगा कि विनायक जैसे ही इस बात की जानकारी सबके सामने रखेंगे, अर्शी, अनिरुद्ध, बिपाशा और लाल के होश उड़ जाएंगे। अपनी मां की सच्चाई जानने के बाद अर्शी बुरी तरह टूट जाएगी। विनायक सालगिरह वाले दिन एक खेल की तैयारी कर रहे हैं। अब उनका खेल क्या होगा इसका पता चल चुका है। क्या अपनी सच्चाई सामने आने के बाद सृष्टि इस सच्चाई को अपनाएगी? क्या वो सबको अपने अतीत के बारे में बताएगी? क्या सृष्टि का खेल खुलने के बाद नूतन सबको ये बताएगी कि वही झनक है और सृष्टि की सच सामने लाने के लिए ही उसने ये चाल चली है? दोस्तों, अगर आप हमारा ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लो और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लो ताकि सभी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके।